क्या हाय भयं ? लगड़ांच मीन वयलोधियोम। इसके पहले वीडियोमा क्या है ? रोल्स मीन भेलो थियों थियों को बाड़ में सीखा हूँ अज लगढ़ंस मीन भेलो थियों यह क्या होगा एक्जिस्ट करेगा सका डिरिविटि एक्जिस्ट करेगा तीसरा पॉइंट क्या है यह ही चेंज होगा, रोल्स्थेरों में क्या था, f of x and f of v equal होगा, ठीक है, इसका मतलब f of v equal होगा, यहाँ पर क्या है, अगर नहीं equal होगा, तो क्या होगा, ताब आएगा हमारा लगड़स्थेरों, then there exists at least one point c, c क्या होगा, एकर b क्या अंदर ठीक होगा, ठीक है, इसका मतलब f of v minus f of v divided by b minus equals to f dash c, इसका derivative debug है, अब इसका geometric intervention देखते हैं, तो समझवा जाएगा, देखो, हमारा कहा है, समझ एक्स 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 एक्स, एक है हमारा, जो card था, a है, एक पर देखो, a point का है, a point, a का है b point, इसका फैलो देखो, इसका फैलो त तो rules theorem, a कहा है, f of a, और एक है f of v, देखो, equal नहीं, अगर equal होते है, तो rules theorem लग जाता, क्योंकि f of v, एक और समझ होता, equal नहीं, इसलिए लगड़ा, लगड़न theorem, अब देखो, equal नहीं, तो क्या हुआ, इसका अंदर एक point रहेगा, c, suppose a point c, तो इसका slope क्या होगा, f dash c, slope होग y to minus y on, and x to minus section, f or y to minus 1, इसका point क्या है, f of v minus f of a, इसे मतलब, f of v minus f of a, and x to minus section, इसका भलो क्या है, d minus a, d minus a, ho गया, f dash c, इसलिए, रोल स्थेर में क्या था, f dash equals to 0, क्योंकि एक दुनों point, same था, f r same नहीं, तो f dash equals to kya होगा, third point, जो condition, f of v minus f of a, divided by b minus a, होगा, आप देखो, ही कहे रहा है, यहाँ पर, आप देखो, एक example देख लेते हो, बहुत आसरी नहीं से समझ वाँ जाएगा, आप देखो, question क्या है, verify, lagdance mean value theorem, for the function, function क्या, f of x is equals to root of a, x to minus 4, interval क्या है, 2 and 4, एक है, पॉनिलो मेल, इसका मतलब, continuous होगा, इस interval पे, and derivative होगा, इस interval हो, इसका मतलब, फर्स्ट दो पॉइंट था, वो, condition सेरिस्पे कहला, थर्ड पॉइंट क्या है, अब देखो, if there is x c point होगा, यहाँ पर देखो, f of b का value क्या है, f of b का value, अगर, root of a, 12, कि इसका मतलब, 4 square, 16 minus 4, root of a, 12, और f of a का value क्या है, f of a, 2 square, मतलब, 4 minus 4, 0, 0, यहाँ पर देखो, f of a, f of equal to f of b, ठीक है, इसलिए हमको यहाँ पर roll serum नहीं होगा, आप लगड़ा देखो, वो कहा होगा, एक point exist काड़का, f of c, वो क्या होगा, equal क्या होगा, f of b minus, f of b minus, f of b minus, तो फिर इसका आगर, जहाँ वोड़ा फंस है, इसका derivative क्या होगा, f of x, 2 root of a, x इसका minus 4, यहाँ है, इसक मतलब, x divided by, x square minus 4, अब देखो, इस फोर में लो को आप पूट करना है, f dash c, equals to, f of b minus, f of a, divided by, b minus a, अब देखो, f dash c, इसका मतलब, x का पूजिए होगा, c, root of a, c square minus 4, equals to, f of b, इसका भाल का है, root of a, root of a, 12, minus f of a, इसका भाल का है, 0, b minus, इसका मतलब, 4 minus, 2, 2, इसका भाल काहा है, root of a, 12 by, 4 minus 2, 2, ठीक है, तो c, root of a, c square minus 4, root of a, 12, इसका भाल काहा है, 2, 2 root 3, divided by 2, 2, कर जाएगा, root of a, 3, अगर, multiply कर दोंगा, c, equals to, root of a, c square minus 4, into, root of a, 3, ठीक है, अब इसका भाल काहा, होंगा, दोने तरफ तरफ तो, इसका भाल काहा, इसका भाल काहा, इसका भाल काहा हो जाएगा, c square equals to 6, तो c का भाल काहाएगा, c equals to root of a, 6, plus minus 4, पर plus होगा, क्योंकि देखो, root of a, 6, जो हमारा interval काहा, 2 and 4, इसका अंदर रहे था, root of a, 6, तो इसका साटिस्फाय कर लिया, हमारा जो लगड़ाज theorem का condition क्या था, जो c का भाल होगा, वो, जो interval a and b, इसका अंदर रहेगा, root of a, 6, 2 and 4 का अंदर ही है, इसका मतलब हमारा लगड़ाज theorem साटिस्फाय कर लिया, तो फिर इसको, ऐसे साटिस्फाय कर दो, अगर साटिस्फ